आज 7 January 2022 बाप दादा के महावाक्य हैं। मीठे बच्चे, सर्वशक्तिमान ऑल माइटी अथॉरिटी बाप की याद से आत्मा पर चढ़ी हुई विकारों की जंक को, खाद को, एलॉय को, कमी कमजोरियों को उतारने का पुरुषार्थ करो। क्योंकि सबसे सर्वशक्तिमान कौन है? हमारा बाप, आत्माओं का बाप। इतना याद करो, इतना याद करो कि आप में जो भी कमी कमजोरियों पड़ी हुई हैं सारी खत्म हो जाएंगी। प्रश्न है, बाप से बुद्धि योग टूटने का मुख्य कारण और जोड़ने का सहज पुरुषार्थ क्या है? हमारा योग क्या है? बुद्धि योग है। बुद्धि से बाबा को याद करते हैं, मन बुद्धि से बाबा को याद करते हैं। आत्मा में मन बुद्धि है, वही बाबा में लगानी है। <clears throat> तो वो योग कनेक्शन रिलेशन टूटता क्यों है और जोड़ने का सहज पुरुषार्थ क्या है? दोनों कारण सुनो। उत्तर है, बुद्धि योग टूटता ही है देह अभिमान में आने से, बाप के फरमान को भूलने से, जो बाबा ने आज्ञा दी है, ऑर्डर किए हैं, उनको भूलने से, और गंदी दृष्टि रखने से। जब आपकी दृष्टि खराब हो गई, इंटेंशन ही खराब है, तो बाबा से कनेक्शन टूट जाता है। इसलिए बाबा कहते बच्चे जितना हो सके आज्ञाकारी बनो। कितनी ब्यूटीफुल बाबा ने बात नहीं, पूरे आज्ञाकारी तो बन नहीं सकते, फिर भी सुंदर बाबा ने कहा जितना हो सके आज्ञाकारी बनो। क्या आज्ञा है? आज्ञाकारी कैसे बनना है? देही अभिमानी बनने का पूरा पूरा पुरुषार्थ करो। अपनी देह भी याद ना आए तो बाकी देहें भी याद नहीं आएंगी। ये सारा पुरुषार्थ है। और अविनाशी सर्जन की याद से आत्मा को शुद्ध बनाओ, यानी अपने को आत्मा समझ, अपने अविनाशी बाप को, अविनाशी सर्जन को याद करो तो आत्मा प्योर बन जाएगी। ये तो प्योरिटी का ही सारा, शुद्धता का ही है सारा।
गीत है, आने वाले कल की तुम तकदीर हो, आने वाले कल की तुम तकदीर हो। ओम शांति। शिव भगवान वाच। बच्चों ने गीत सुना, बच्चे समझते हैं हमारे सामने बाबा बैठा है, जिसको कहा जाता है पतित पावन, पतितों को पावन बनाने वाला। तो परम पिता परमात्मा को वो जरूर पतित पावन कहेंगे। ब्रह्मा विष्णु शंकर को पतित पावन नहीं कहेंगे। वो तो है परम पिता परमात्मा। कौन है? वही तो है ज्ञान का सागर। और बच्चे जानते हैं हम आत्माएं परम पिता परमात्मा से ज्ञान सुनती हैं। तो तुम अब बने हो आत्म अभिमानी। दुनिया में सब है देह अभिमानी, बॉडी कॉन्शियस। तो आत्म अभिमानी श्रेष्ठाचारी बनते हैं। जो आत्मा का अभिमान रखते हैं, मैं आत्मा हूँ, आत्मा का प्रैक्टिस करते रहते हैं, मैं परमात्मा की संतान हूँ, जो ये प्रैक्टिस करते हैं वो श्रेष्ठ आचरण वाले बन जाते हैं। और उनको परमात्मा ही बैठ आत्म अभिमानी बनाते हैं। तो बाबा समझाते हैं आत्मा ही पाप आत्मा, पुण्य आत्मा बनती है। पाप जीव या पुण्य जीव नहीं कहा जाता, पाप शरीर नहीं कहा जाता, पुण्य आत्मा पाप आत्मा कहा जाता है। यानी आत्मा में ही संस्कार रहते हैं, शरीर तो घड़ी घड़ी विनाश हो ही जाता है। तो तुम बच्चे जानते हो शिव बाबा को कहते हैं, क्या कहते हैं शिव बाबा को? अविनाशी सर्जन भी कहते हैं। सबसे बड़ा सर्जन डॉक्टर शिव बाबा है, जो ऊपर से देखो आपकी सर्जरी कर देता है। अब आत्मा भी अविनाशी, बाप भी अविनाशी है, यानी आत्मा तो कभी विनाश नहीं होती। बाकी हाँ, आत्मा के ऊपर शैतानी की कट, चढ़ती है, जंग चढ़ती है। गंदे ते गंदी नंबर वन कट चढ़ती है लस्ट की, काम विकार की, फिर फिर है क्रोध की कट। आत्माओं को बाप बैठ समझाते हैं तो ये पक्का निश्चय होना चाहिए कि परम पिता परमात्मा इस साधारण ब्रह्मा तन में प्रवेश करते हैं। तो वो हुआ इस रथ का रथी। शिव बाबा कौन है? ब्रह्मा के तन, इस रथ का रथी, इस रथ को, शरीर को चलाने वाला। अब घोड़े गाड़ी का रथ नहीं है जो दिखा दिया उसमें घोड़े का रथ लिया, घोड़े गाड़ी का रथ नहीं है। परम पिता परमात्मा बच्चों को समझाते हैं कि हे आत्मा, सारा ज्ञान किस लिए है ये, सारे समझाई किस लिए है ये, कि हे आत्मा तुम्हारे ऊपर पांच विकारों की कट चढ़ी हुई है और पांच विकारों को ही कहा जाता है रावण, माया। रावण की कट चढ़ने के कारण ही तुम सब विकारी बने, विकारी बने और दुखी बन गए, पतित बने, इसीलिए दुखी बन गए हो। तो अब मैं तुम्हारी कट उतारता हूं। जो रस लगी है आत्मा में, जंक लगी है, कनेक्शन जुड़ नहीं रहा है, वो मैं उतारता हूं। तो इस कट को उतारने वाला सर्जन मैं एक ही हूं। मनुष्य आत्मा का दूसरा कोई सर्जन हो ही नहीं सकता। अब शरीर को बीमारी लगी है, आई कहाँ से? आत्मा से। अब लोग शरीर के डॉक्टर को ढूंढते हैं, वो करेगा वो करेगा, वहाँ दवाई ले लो, वहाँ दवाई ले लो। अरे कुछ नहीं होना दवाई से, कट तो आत्मा में लगी है। आत्मा की सर्जरी परमपिता परमात्मा करने वाला है। ये समझने की बात है। जब ये बात समझ आ जाए तब समझो आपको आध्यात्मिक ज्ञान का नॉलेज हुआ है, ठीक है ना। मनुष्य आत्मा का दूसरा कोई सर्जन हो ही नहीं सकता। यानी कहने का भाव, मनुष्य कितना भी बड़ा डॉक्टर हो, कितना भी वर्ल्ड फेमस डॉक्टर हो, है तो मनुष्य। मनुष्य कभी आत्मा की कट को उतार नहीं सकते। तो इस कट को उतारने के लिए उतारने के लिए सर्वशक्तिमान परमात्मा की आवश्यकता है। वो कहते हैं, हे जीव की आत्माएं, इस शरीर में रहने वाली आत्माएं, या कहते हैं हे मेरे बच्चे, आत्माओं का पिता है ना वो, क्या कहते हैं, हे मेरे बच्चे मुझे याद करेंगे, आत्मा समझ करके मुझे याद करेंगे तो तुम्हारी आत्मा की कट उतरती रहेगी। याद ही नहीं करेंगे तो, याद ही नहीं करेंगे तो कट उतरेगी नहीं। साफ साफ बाबा बोल रहे हैं। धारणा नहीं होगी तो ऊंच पद भी नहीं पाएंगे। तो कट चढ़े हुए को कहा जाता है पतित, जिसमें पांच प्रकार की कट चढ़ी हुई है उसको कहते हैं पतित। जब आत्मा पतित बनती है तो उनको शरीर भी पतित मिलता है। जैसी आत्मा वैसा शरीर पाएगी। अब सतो प्रधान आत्मा है तो उनको शरीर भी सतो प्रधान मिलता है। कट चढ़ती है धीरे धीरे, जैसे आटे में नमक, फिर द्वापर में बहुत कट चढ़ती है। पहले तो धीरे धीरे कट चढ़ती है, कमी कमजोरियां, कुछ शर्म कुछ हया होती है पहले, अभी तो कोई शर्म नहीं कोई हया नहीं है, है ना। तो फिर द्वापर में बहुत कट चढ़ती है, यानी आत्मा की कलाएं धीरे धीरे कमती होती है। अब सोलह कला से चौदह कला होने में बारह सौ पचास वर्ष लग जाते हैं। तुमको ये स्मृति रहनी चाहिए कि हम बीके ब्रह्मा कुमार कुमारियां राम के बच्चे हैं, बाकी सब दुनिया में है रावण के बच्चे। क्यों? क्योंकि विष से पैदा होते हैं, विकारों से पैदा होते हैं। सतयुग में विष होता ही नहीं। तो इस समय भल कोई कितनी भी आशीर्वाद देने वाला हो, परंतु उनके ऊपर भी जरूर कोई आशीर्वाद देने वाला है। जैसे पोप के लिए कहते हैं कि वो आशीर्वाद देते हैं, ब्लेसिंग देते हैं, परंतु उनको भी उस परमपिता परमात्मा की ब्लेसिंग चाहिए, तभी तो ऊंचे ते ऊंचा है। तो तुमको ब्लेसिंग तब मिलती है जब तुम श्रीमत पर चलते हो, और जो आज्ञाकारी ही नहीं उनके ऊपर आशीर्वाद कैसे होगी। इसलिए बाबा कहते हैं देही अभिमानी बनो, मैं सोल हूँ, सोल की कॉन्शियस में रहूं। देह का अभिमान है तो गोया फरमान नहीं मानते, बाबा की आज्ञा नहीं मानते, तो पद भ्रष्ट हो जाता है। अब बाप आए हैं, अभी बाबा आए हैं, तुम भारत को श्रेष्ठाचारी बनाने की सर्विस करते हो। तुम क्या करते हो इस समय? भारत को श्रेष्ठ आचरण का बनाने की सेवा करते हो। तुमको तीन पैर पृथ्वी भी मुश्किलें मिलती है, यानी सेंटर के लिए तीन कमरे चाहिए, वो भी बड़ी मुश्किल से मिलते हैं। तो अब मैं तुम्हारे लिए सारे सृष्टि को ही नया बना देता हूँ। सेंटर ढूंढते हैं, सेंटर नहीं दे के राजी कोई, ब्रह्मा कुमारी को सेंटर नहीं, जगह नहीं है जी, नहीं दे कोई किराए पर दे दिया कि राजी नहीं था। बाबा कहते कोई बात नहीं, तुम अगर लोग मना करते हैं सेंटर के लिए, सेंटर नहीं, जगह नहीं हमारे पास, कोई बात नहीं, मैं तुम्हारी पूरी दुनिया को ही तुम्हारा सेंटर बना देता हूँ। कितना बाबा प्यार करता है बच्चों से। अब मैं तुम्हारे लिए सारी सृष्टि को ही नया बना देता हूँ। तो प्रदर्शनी में तुम बड़ों बड़ों को भी समझा सकते हो कि हम इस ऊंच सर्विस पर हैं, भारत को श्रेष्ठाचारी बना रहे हैं। कैसे बना रहे हैं वो आकर समझो, हम तुमको बतला सकते हैं। तो प्रदर्शनी दिखलाकर समझाना चाहिए कि श्रीमत श्रेष्ठ मत है ही एक परमात्मा की, जो सदैव एक रस पवित्र है, वही अभोक्ता असोचता ज्ञान का सागर है। गीता में लिखा है ना कि तुम मुझे नहीं पहचान रहे, तुम मेरा वास्तविक वास्तविकता तुम मुझे पहचान रहे हो, मैं अजन्मा अभोक्ता अकर्ता हूँ।
यानी ये बात कृष्ण से तो लगती नहीं, वो तो भोगता भी है। तो कौन हो? अदृश्य हो तो मुझे पहचानने की कोशिश करो। मुझे कोर्टों में कोई ही पहचानते हैं। तो बाबा ने कहा वही अभोक्ता असोचता ज्ञान का सागर है और वही स्वर्ग की स्थापना करते हैं। उनकी श्रीमत पर हम भारत की सर्विस कर रहे हैं। गायन भी है ना, पांडवों को तीन पैर पृथ्वी के नहीं मिलते थे, है ना? पांडवों को तीन पैर पृथ्वी के नहीं मिलते। उनको बोला कि तुम्हारा इतना राज्य है, थोड़ी सी जगह दे दो, हम कोई जगह नहीं देंगे। इसी वक्त युद्ध हुआ। फिर वही पांडव कौन है? इस समय बाबा के बच्चे सब पांडव है ना। इस समय देखो हमारे को सेंटर की जगह नहीं मिलती थी और अब बाबा ने हर हर एक का सेंटर बना देता है। तो बाबा ने कहा गायन है ना, पांडवों को तीन पर पृथ्वी के नहीं मिलते थे, बस समझाने की बड़ी विशाल बुद्धि चाहिए। सो तब होगा। बुद्धि की विशालता कब होगी? जब योग पूरा होगा। अमृत वेले सोएंगे नहीं। हम्म। तो देह अभिमान की कट भी तब ही उतर सकती है। तो बाबा राय देते हैं कि फलाने फलाने को समझाओ कि हम सबने प्रतिज्ञा की हुई है। किस बात की प्रतिज्ञा की है? हमारे पास तो फोटो भी है। ये फोटो सब हेड ऑफिस और दिल्ली तथा सेंटर्स पर भी होने चाहिए। इसमें भी बड़ी विशाल बुद्धि चाहिए। फोटो की तीन चार कॉपियां होनी चाहिए। जाते ना बाबा मिलन जाते थे और पहले ग्रुप फोटो होती थी। बाबा ने कहा ग्रुप फोटो खिंचाओ तो वो अपने पास तीन चार कॉपी रख लो। परंतु माया किसी समय किसी भी बच्चे पर जीत पा लेती है। फिर फिर क्या होता है? आश्चर्यवत परम पिता परमात्मा का बनंती, विश्व का राज्य लेवंती, फिर भी भागंती हो जाते हैं। बाबा को बड़ा अफसोस लगता है, नहीं पता है मैं विश्व का राज्य ले रही हूँ, सब कुछ मिल रहा है तुम्हारे को, हेल्थ वेल्थ हैप्पीनेस सब कुछ मिल रही है, फिर भी पता नहीं कैसे भागंती हो जाते हैं। अब बेहद का बाप कहते हैं मैं सारी सृष्टि को बदलता हूं, फिर तुमको फर्स्ट क्लास सृष्टि बनाकर दूंगा, जहां बैठ तुम राज्य करना और सबका विनाश हो जाएगा। तो बच्चों को इस सब चीजों के लिए देही अभिमानी सोल कॉन्शियस जरूर बनना है। और पवित्र बनने का तो सबको हक है, जबकि बाप आया है और बाप कहते हैं मेरे साथ योग लगाओ, ज्ञान अमृत पियो, और ज्ञान अमृत पियो तो तुम श्रेष्ठाचारी बन जाएंगे। ज्ञान और योग के दो पग लगा के रखो। क्या हुआ, क्या बोल रहे हो? सन्यासी भी, सन्यासी भी विकारों से घृणा करते ही है। पवित्र रहना तो अच्छा है ना, देवताएं भी पवित्र थे, तो पतित से पावन बाप ही आकर बनाते हैं। और सतयुग में वहां सब निर्विकारी रहते ही हैं, वो है ही निर्विकारी दुनिया, वाइसलेस दुनिया। तो भारत वाइसलेस था, तभी तो कहते थे सोने की चिड़िया थी। ऐसा किसने बनाया? जरूर बाप ने ही बनाया होगा। तो आत्मा ही अपवित्र, आत्मा ही अपवित्र बनी, इसलिए रोगी बनी है। रोग क्यों लगी आपको, बीमारी क्यों लगी? क्योंकि आप अपवित्र बने। अब आत्माओं का सर्जन तो है परमात्मा, मनुष्य तो हो ही ना सके। बाप कहते हैं मैं खुद पतित पावन हूं, मुझे सब याद करते हैं। अब पवित्र रहना तो अच्छा है ना, पहले अंदर ये फील कर लो अच्छी तरह कि पवित्र रहना तो अच्छा है ना। जब तक ये अच्छा लगेगा तब तक पवित्र बनना भी नहीं, बन भी नहीं पाओगे। पहले अच्छा लगना चाहिए पवित्र रहना, गंद में रहना अच्छा नहीं लगना चाहिए आपको। अब साधु संत आदि सब मुझे ही याद करते आए हैं, अब जन्म जन्मांतर याद करते ही हैं कि हे पतित पावन आओ। तो भगवान एक है, ऐसे नहीं कि सभी भगवान हैं, भगत ही भगवान है। भगवान को भी जानते नहीं। कल पहले भी मैंने समझाया था, क्या समझाया था बाबा ने?
भगवान उवाच, मैं तुमको राजयोग सिखाता हूँ, ब्रह्मा तन में आता हूँ, जो पूज्य था वही पुजारी बना है। कौन पूज्य था? श्री कृष्ण। जो पूज्य था वही लास्ट में ब्रह्मा बना, पुजारी बना। तो पावन राजा थे, अब पतित रंक बने हैं। तो तुम निश्चय करते हो कि हम प्रजा पिता ब्रह्मा के बच्चे बी के हैं, ब्रह्मा के कुमार कुमारियां हैं। तो परम पिता परमात्मा ने ब्रह्मा द्वारा ब्राह्मण रचे, ब्राह्मणों को ही दान दिया जाता है। किसका दान देता है बाबा हमारे को? किसका दान देता है? सारे विश्व का। किसको दिया? जो शुद्ध से ब्राह्मण बन मेरी सर्विस करते हैं, जिन्हों को सम्मुख बैठ समझाते हैं। क्या बाबा सम्मुख समझा रहे हैं? तुम्हारी कभी गंदी दृष्टि नहीं होनी चाहिए, यानी इंटेंशंस कभी भी बैड नहीं होनी चाहिए। प्रदर्शनी में बड़ी हिम्मत चाहिए समझाने की। पतित पावन एक बाप ही है, तुम उनको याद करते हो। ये ज्ञान सागर से निकली हुई गंगाएं हैं, इनको कहा जाता है शिव शक्तियां। कौन बैठे हैं यहाँ सारे? शिव के द्वारा बनाई गई शक्तियां। तो शिव बाबा से योग लगाने से शक्ति मिलती है। अब पांच विकारों की जंक निकलती है। बाबा से योग लगाएंगे तो पांच विकार, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, जो अलॉय आत्मा में पड़ी हुई है वो निकलती है। अब चुंबक सुई को तब खींचता है जब साफ है, पवित्र है। तुम आत्माओं पर माया की कट चढ़ी हुई है। अब, अब मेरे साथ योग लगाने से ही कट उतरेगी। अगर कमी अभी भी है, थॉट गलत जाता है, कोई बात नहीं, और योग बढ़ाओ, और योग बढ़ाओ, खुद ही ठीक हो जाएगा। अब ये रावण राज्य है, सबकी तमो प्रधान बुद्धि है, एक्सेप्ट कर लो। इस समय है ही रावण राज्य, पांच विकार ही सब कुछ लगते हैं, सबकी तमो प्रधान बुद्धि है। तब परमात्मा ने कहा है, मैं आकर अजामिल जैसे पापी, गणिकाओं, साधुओं आदि का भी उद्धार करता हूँ। सबको श्रेष्ठाचारी बनाने वाला एक ही बाप है। पतित पावन बाप ही आकर इन माताओं द्वारा भारत को पावन बनाते हैं। इसीलिए माताएं पुकारती हैं कि पतित होने से बचाओ। क्या कहती हैं माताएं? हमें पतित होने से बचाओ, क्योंकि पुरुष पवित्र रहने ही नहीं देते। तो तुमको तो गवर्नमेंट को कहना चाहिए कि इसमें हमको मदद करो। माताओं को बोल रहे हैं गवर्नमेंट को बोलो कि हमें मदद करो, परंतु स्त्री भी पक्की मस्त चाहिए, स्त्री भी पक्की मस्त चाहिए। किससे? बाबा से मस्ती चढ़ी हुई हो, वो ये कह सकती है। ऐसे ना हो फिर पति को बच्चों को याद करती रहे, फिर और ही अधोगति हो जाएगी, फिर तो रसातल में चले जाएंगे। बाप सब बातें समझाते रहते हैं। अभी तो हाँ जी बाबा के बन जाएंगे, पक्का बाबा के साथ रहेंगे, फिर कहेंगे हाय पति जी कहाँ रहोगे, कहीं और ही ना बना ले किसी और को, वो है बच्चों का क्या होगा। अगर ऐसी बात आ गई ना फिर गए, और ही बुरी गति हो जाएगी। तो बाप सब बातें पहले ही समझाते रहते हैं कैसे युक्ति रचो। तो अभी तुम बच्चों के सुख के दिन आने वाले हैं, ये प्रतिज्ञा कर लो तो सुख के दिन आने वाले, नहीं करोगे तो दुख के दिन तो और आने ही आने हैं। तो अभी तुम बच्चों के सुख के दिन आने वाले हैं, यानी मैं तुमको गोल्डन एज दुनिया बना कर देता हूं, जिसको कहा जाता है स्वर्ग। अब श्रीमत कहती है मुझ बाप से योग लगाओ तो तुम्हारी कट उतरे, नहीं तो नहीं तो इतना पद पा नहीं सकेंगे, ना धारणा ही होगी। कोई भी विक्रम अब नहीं करना चाहिए। देह अभिमान आने से बुद्धि योग टूट पड़ता है। जब देह दृष्टि होगी तो बुद्धि योग टूट जाएगा। ये ब्रह्मा भी उस बाप को याद करता है, तो परम पिता परमात्मा इस ब्रह्मा तन में बैठ इनको कहते हैं, हे ब्रह्मा की आत्मा, हे राधे की आत्मा, मुझे याद करो तो तुम्हारी कट उतरे।
याद तब पड़े, याद कब पड़ेगी बाबा से, याद कब रहेगी? जब अपने को आत्मा समझें और श्रीमत पर पूरा चलें। मुरली पढ़ते किसके लिए हो? ताकि मुरली पर चलें। फिर लोभ भी कम नहीं है। कोई अच्छी चीज देखी तो दिल होती है खाने की, है ना। अच्छा रसोई में चॉकलेट पड़ी है, चलो कौन देख रहा है, खा लो फटाफट। इसे कहा जाता है लोभ। बिना मांगे, बिना पूछे, जिसकी ड्यूटी है उससे कोई चीज बिना पूछे खाना, ये लोभ है। बाबा कहते हैं माया चूहे मिसल फूंक भी देती है और काटती भी है। शास्त्रों में भी ऐसी बहुत काल्पित कहानियां लिखी, यानी कल्पना जैसी लगा दी उन्होंने, उन्होंने तो कहानियां लिखी हैं। सन्यासी फिर कहते ये चित्र तुम्हारी कल्पना है। कल्पना उन्होंने लिखी हुई है, कहानियां उन्होंने लिखी हुई है, काल्पनिक कहानियां उन्होंने लिखी हुई हैं, पर हमारे को कहते हैं ये आपकी कल्पना है। बाबा हर बात बच्चों को समझाते रहते हैं, ऐसे मत समझो कि हम कुछ करते हैं तो बाबा को पता नहीं पड़ता। ध्यान से सुन लेना, क्या बोला बाबा ने, ध्यान सुनो, ऐसे मत समझो कि हम कुछ करते हैं बाबा को पता नहीं पड़ता। बाबा की कैमरा हमारे पर ही फोकस होता है चौबीस घंटे। बाबा जानते हैं इस दुनिया में कितना गंद है। अबलाओं पर अत्याचार तो हो नहीं है। अबला कौन है? जो अपने को कमजोर समझती है। अरे बाबा मिल गया, तुम कमजोर कहाँ से हो गए अब? तो क्या करें अबलाओं को, क्या करें? अपने को युक्ति से बचाना है। माया तो आएगी आएगी, पर अपने को युक्ति से बचाना है, नहीं तो पद भ्रष्ट हो जाएगा। तो समझा जाता है ड्रामा अनुसार ये सब कुछ होना ही है। ऐसे क्यों हुआ वैसे क्यों नहीं, ड्रामा प्रमाण ये सब कुछ होना ही है। हम तो समझाते रहते हैं फिर भी नहीं समझते। तो कोई दास दासी बनते हैं तो कोई प्रजा बनते हैं। अब ड्रामा की भावी बनी हुई है। ड्रामा भावी क्या है? जो तुम करोगे वही तो मिलेगा।
कर क्या सकते हैं? गरीब साहूकार प्रजा सब बनने जरूर हैं। तो बाबा आते भी भारत में हैं। तो ये है नापाक स्थान। पाक में पवित्रता, नापाक जहाँ पवित्रता नहीं है ऐसा स्थान है ये। तो बाबा आकर सारी दुनिया को पाक यानी पवित्र स्थान बनाते हैं। भारत को ही सारा मक्खन मिलता है। कहानी कितनी सहज है, कहानी कितनी सहज है, परंतु परंतु ज्ञान और योग में रहने की बड़ी हिम्मत चाहिए। अब श्रीमत पर नहीं चलते हैं तो पद भ्रष्ट हो जाते हैं। तो बाबा डायरेक्शन देते हैं कि ऐसे ऐसे समझाओ, पर समझाने वाला बड़ा सियाना चाहिए। और बाप पर कितना लव रहता है। बाबा प्यार सियाना हो, अच्छे से समझाए तो बाप पर कितना लव रहता है। कितना प्यार से बच्चे लिखते हैं कि हम शिव बाबा के रथ के लिए स्वेटर भेजते हैं। शिव बाबा हमारा बेहद का बाप है, हमको स्वर्ग का मालिक बनाते हैं। तो बुद्धि में वो बाबा याद आता है। चाहे ब्रह्मा बाबा को कुछ भेजेंगे या तो वो शिव बाबा आता है कि शिव बाबा के रथ को हम टोली भेजते हैं, शिव बाबा के रथ को हम श्रृंगारते हैं। जैसे हुसैन के घोड़े को श्रृंगारते हैं, तो ये है सच्चा सच्चा घोड़ा। कौन? ब्रह्मा बाबा। यह है सच्चा सच्चा घोड़ा। पतित पावन बाबा ही पावन बनाने वाला है। ये भी अपना श्रृंगार कर रहे हैं। कौन? ब्रह्मा बाबा भी अपना श्रृंगार कर रहे हैं। बाबा को भी याद करते हैं और अपने पद को भी याद करते हैं। ब्रह्मा बाबा देखते हैं मैंने श्री, मैंने अभी श्री कृष्ण बनना है, मैं विष्णु बन रहा हूँ अभी, और शिव बाबा बनाने वाला उसको भी याद करते हैं। तो ये दोनों पक्के हैं।
ज्ञान ज्ञानेश्वरी, फिर राज राजेश्वरी बनते हैं। संगम पर ज्ञान ज्ञानेश्वरी, सतयुग में राज राजेश्वरी। तो जरूर उनके बच्चे भी बनने चाहिए। बरोबर मालिक बनते हैं नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार। तो राजयोग से बनते हैं राज राजेश्वरी। फिर जितना फिर जितना जो सर्विस करे, बाबा युक्तियां तो सब बतला रहे हैं, ठीक है ना। अभी ज्ञान योग में पक्के हो जाओगे तो विश्व के मालिक बन जाओगे। तो अभी सिर्फ मेहनत सिर्फ एक ही है, जंक उतारने की, बस ज्ञान योग ज्ञान योग, और कुछ दिखना ही नहीं चाहिए। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार है, बाप की आशीर्वाद लेनी है, बाबा आशीर्वाद करे तो बाप की आशीर्वाद लेने के लिए आज्ञाकारी बनना है। किस बात में आज्ञाकारी बनना है? देही अभिमानी बनने का फरमान पालन करना है। बस सोल कॉन्शियस, सोल कॉन्शियस। दूसरा, माया चूही है, चूहा नहीं है, चूही है। इससे अपनी संभाल करनी है, लोभ नहीं करना और श्रीमत पर पूरा पूरा चलते रहना है। ठीक है, अभी हम चॉकलेट ला कर रखेंगे, देखते हैं कम कितनी होती है, कौन खाता है। वरदान करना क्या है? लाइट बन। कौन सी लाइट? ज्ञान योग की लाइट, पवित्रता की लाइट, आत्मिक प्रेम की लाइट। ठीक है, वैल्यूज की लाइट बन। ज्ञान योग की शक्तियों को प्रयोग में लाने वाले प्रयोगी आत्मा भव। ये नहीं कि योग किया मुरली सुनी ठीक है, प्रैक्टिकल करके देखो मेरी स्थिति कहाँ पर प्रैक्टिकल में कहाँ बनी है। ये नहीं कि ठीक है योग लगा हुआ है, प्रैक्टिकल में देखो स्थिति ठीक रहती है, मन मच-, मचलता तो नहीं है, बुद्धि भटकती तो नहीं है। ये प्रैक्टिकल कर देखना है इस दुनिया में, ठीक है ना। तब टाइटल मिलेगा प्रयोगी आत्मा भव। किसका प्रयोग करना है? ज्ञान योग की जो शक्तियाँ जो है उसका प्रयोग करो। कहाँ करना है? वैल्यूज में, एक एक वैल्यूज में लाइट बनना है। कैसे? पवन का ज्ञानी योगी आत्मा तो बने हो, ठीक है, सब ज्ञान भी करते हैं, सुनते हैं, योग भी करते हैं। अब ज्ञानी योगी आत्मा तो बने हो, अभी ज्ञान योग की शक्ति को प्रयोग में लाने वाले प्रयोगी आत्मा बनो। एक्सपीरियंस करो। जैसे साइंस के साधनों का प्रयोग लाइट द्वारा होता है, ऐसे साइलेंस की शक्ति का आधार भी लाइट है। तो कौन सी लाइट? अविनाशी परमात्म लाइट, आत्मिक लाइट और साथ साथ प्रैक्टिकल स्थिति भी लाइट। मैं आत्मा लाइट हूँ, परमात्मा लाइट है। आपकी जब आपने प्रयोग किया, कोई पंगा लिया, उस समय लाइट रहे, स्थिति खराब तो नहीं हुई, ये भी डबल लाइट देखनी है आपने। तो जब कोई प्रयोग करना चाहते हो तो देखिए मेरा ज्ञान योग कितना अच्छा है, है ना। प्रैक्टिकल करते नहीं करते तो क्या पता लगेगा शरीफ कौन, जिसको कोई मौका ना मिले, है ना। जिसको मौका मिला तब शरीफ रहे, उसी को टाइटल मिलेगा ना, आप ये शरीफ हैं। तो, तो जब कोई प्रयोग करना चाहते हो तो चेक करो लाइट है या नहीं। अगर स्थिति और स्वरूप डबल लाइट है तो प्रयोग की सफलता सहज हो। चेक करो, ज्ञान रहा कोई आश्रम में, बाबा याद रहा, आत्मा याद रहा, मैं आत्मा हूँ, मैं तो खेल कर रही हूँ, चेकिंग कर रही हूँ। उस समय यह स्थिति चाहिए आपको, तब प्रयोगी आत्मा कहोगे, तब सफलता मिलेगी आपको। उसके लिए स्लोगन है, जीवन मुक्त अवस्था का अनुभव करना है। जीवन में मुक्त, कोई बंधन ना रहे, कोई दुख अशांति ना रहे, सुखी खुशहाल रहे। तो जीवन मुक्त अवस्था का अनुभव करने के लिए विकल्प और विकर्मों से मुक्त बनो। ना नेगेटिव सोचो, ना नेगेटिव कोई कर्म करो। सोचना भी नहीं और कर्म भी नहीं करना है। इससे मुक्त रहोगे तो जीवन में हमेशा जीवन मुक्त रहोगे। लाइफ में उस स्टेज का अनुभव करोगे, खुशहाल रहोगे, शांत रहोगे, आनंद में रहोगे। आज लवलीन स्थिति का अनुभव करने के लिए क्या करना पड़ेगा लव में लीन रहने के लिए? त्यागी और तपस्वी आत्माएं सदा बाप की लगन में मगन रहती। वे प्रेम के सागर, ज्ञान, आनंद, सुख, शांति के सागर में समाई हुई रहती है। ऐसे समाने वाले बच्चे ही सच्चे तपस्वी हैं। हमारी तपस्या क्या है? यहाँ से गए त्याग तपस्या क्या, यहाँ त्याग क्या करना है? इस दे दे की दुनिया का त्याग कर दिया, कलयुग की दुनिया का त्याग कर दिया। अब तपस्या क्या है? चले गए परम धाम, शांति के सागर, प्रेम का सागर, सुख का सागर, वहीं बैठे रहो। उनसे हर बात का त्याग स्वतः हो जाता है, त्याग करना नहीं पड़ता। आप तपस्या तो करो, दे दे की दुनिया का त्याग बना हो जाता है। ओम शांति।